इस वीडियो में हम लोग Class 8 science का एग्जाम पेपर सॉल्व करने वाले हैं। अर्धवार्षिक परीक्षा जो विज्ञान का होने वाला है 18 सितंबर को, तो वही पेपर है। ठीक है, जैसा कि देख सकते हैं विज्ञान का पेपर है। टोटल मार्क्स रहेगा 50 और कक्षा कितना 8, और क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको समय मिलेंगे 2 घंटे। अर्धवार्षिक मूल्यांकन 2024। ठीक है, तो ये सब आप भर लीजिएगा, कोई रॉकेट साइंस तो है नहीं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, इस प्रश्न पत्र में कुल 5 प्रश्न हैं, प्रत्येक प्रश्न का उत्तर देना अनिवार्य है। तो टोटल क्वेश्चन कितना है, 5 क्वेश्चन है। ठीक है, कितने नंबर के, 50 नंबर के। तो चलिए आगे आपको बताते हैं। तो देखिए यहाँ पे खाली स्थानों को भरिए। ठीक है, पाँच गुने दो बराबर दस लिखा हुआ है, यानी कि सब क्या क्वेश्चन है ना, दो दो नंबर का है, तो दो पचे कितना हो गया, 10। पहला है पेट्रोल का ज्वलन ताप केरोसिन के ज्वलन ताप से डैश होता है, तो क्या होता है, कम होता है। पेट्रोल है ना जल्दी जल जाता है, तितकी से ही जल जाएगा। भूकंप की तीव्रता का मापन डैश स्केल से किया जाता है, तो कौन से स्केल से किया जाता है, रिक्टर स्केल से किया जाता है। ठीक है, कौन सा स्केल, रिक्टर स्केल। नायलॉन के रेशे को जलाने पर उबलते हुए डैश के समान गंध निकलती है, तो किसके समान गंध निकलती है, फली के समान गंध निकलती है। ठीक है, बल में परिमाण एवं डैश दोनों होते हैं, तो बल में परिमाण एवं दिशा, समझे, दिशा दोनों होते हैं। द्रव द्वारा आरोपित दाब डैश दिशा में होता है, तो सभी दिशा में होता है। कौन सी दिशा में होता है, सभी दिशा में होता है। आगे देखिए दूसरा नंबर, सही कथन पर सही और गलत पर गलत का निशान लगाइए। ये भी मार्किंग सिस्टम उसी तरह से, एक सही कीजिएगा तो 2 नंबर मिलेगा और पांचों सही कीजिएगा तो 10 नंबर मिलेगा। तो पहला है तड़ित जीवन तथा संपत्ति को नष्ट करता है, तो सही बात है। टेरिलीन एक प्राकृतिक रेशा होता है, नहीं गलत है, ये कृत्रिम रेशा होता है। सर्पी घर्षण स्थैतिक घर्षण से अधिक होता है, नहीं सर्पी घर्षण है ना कम होता है, यहाँ बोल रहा है कि अधिक होता है, तो क्या हो जाएगा, गलत। वायु में भार होता है, तो ये हो जाएगा सही। जैसे ट्यूब में हवा भरते हैं ना, साइकिल होगा तो ट्यूब में हवा भरते हैं तो देखते हैं ना कि ट-, टायर थोड़ा सा क्या होता है, भारी लगता है, साइकिल थोड़ा सा भारी लगने लगता है, यानी वायु में क्या होता है, भार होता है। ठीक है, तो यहाँ पर वायु में भार होता है तो सही है। खरपतवार हटाने की क्रिया को कटाई कहते हैं, नहीं फसल को काटेंगे तो ना कटाई कहेंगे। ठीक है, तो ये क्या है, गलत है, गलत हो गया। आगे बढ़ते हैं।
तीसरा देखिए, नंबरिंग सिस्टम बिल्कुल सेम टू सेम है, एक सही कीजिएगा तो दो नंबर मिलेगा, पांचों सही कीजिएगा तो दस नंबर मिलेगा, ठीक है। सही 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 मिलान करें, ठीक है। कॉलम क को कॉलम ख से मिलाना है। तो देखिए तड़ित चालक ये क्या करता है, तड़ित से सुरक्षा करता है। पेशीय बल, तो घोड़ा द्वारा लगाया गया ना बल, आ, गाड़ी को खींचने में लगाया गया बल को पेशीय बल कहते हैं। मलेरिया रोग होता है प्रोटोजोआ के कारण, और दाब का एसआई मात्रक होता है पास्कल, और प्राथमिक ईंधन का उदाहरण है लकड़ी तथा कोयला। ये सब सब किताब से ही दिया हुआ है, तो कोई हार्ड तो है नहीं। और फोर देखिए लघु उत्तरीय प्रश्न, दो गुने पाँच का मतलब पता है क्या है, दो क्वेश्चन है, ठीक है, एक बनाइएगा तो पाँच नंबर मिलेगा, दोनों बनाइएगा तो दो गुने पाँच कितना होता है, दस, ठीक है। पहला देखिए, केचुए को किसानों का मित्र कहा जाता है, क्यों, ठीक है, अथवा स्थैतिक घर्षण और सर्पीय घर्षण में अंतर बताइए। तो देखिए यहाँ पर दोनों में से जो आसान आपको बुझाएगा वो आपको लिखना है, क्योंकि अथवा बोला गया है तो ज़्यादा आसान कौन है, ये है, केचुए को किसानों का मित्र कहा जाता है, क्यों, तो ये आपको बताएंगे आगे। देखिए यहाँ पर खाली स्थान है, इसी में आपको एग्जाम में लिखना है, ठीक है। ये जितना खाली स्थान दिया हुआ तो इसी में लिखना है, लिखने के लिए बहुत जगह रहता है। अब देखिए दूसरा, इसका आंसर बताएंगे, अभी जो बता बताया ना तो इसका आंसर बताएंगे, पहले क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। संश्लेषित वस्त्र गर्मी के मौसम में आरामदेह नहीं होते हैं, क्यों, ठीक है, अथवा अगर ये नहीं लिखना है तो ये लिखिए आप, अथवा ईंधन कितने प्रकार के होते हैं, दो दो उदाहरण देकर बताइए, ठीक है। तो ये दोनों में से कोई एक ही लिखना है, ठीक है। बार बार आपको बता रही हैं, अथवा लिखा हुआ है, अब इतना ढेर सारा जगह खाली रहता है समझे लिखने के लिए, तो यहाँ पर देख रहे हैं ढेर सारा जगह खाली है, तो आप लिख लीजिएगा एग्जाम में। अब देखिए अब है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, और इसमें कोई एक ही बनाना रहता है, ये बनाइए नहीं तो ये बनाइए, जो आपको आसान लगे। तो ये यहाँ पर कितना दस नंबर का है, ठीक है। तो देखिए तड़ित तथा भूकंप से सुरक्षा के उपायों का वर्णन कीजिए, ठीक है, या फिर ये लिखिए खाद्य परिरक्षण से क्या समझते हैं, खाद्य परिरक्षण के विभिन्न लाभों को लिखें। तो ये बात है। तो देखिए चलिए आपको सारा का सारा क्वेश्चन आंसर आपको बताते हैं। तो पहला देखिए, केचुए को किसानों का मित्र कहा जाता है, क्यों? तो देखिए ये सब आपके लिए टाइप कर दिए हैं ताकि आपको साफ सुथरा पता चले। उत्तर देखिए, केचुआ मिट्टी में केचुआ मिट्टी में मौजूद मृत जीवों के अपघटन में मदद करता है, जिससे ह्यूमस का निर्माण होता है और मिट्टी उपजाऊ बनती है। इसलिए केचुए को किसानों का मित्र कहा जाता है। मिट्टी को उपजाऊ बनाता है केचुआ, तो फसल उत्पादन और अधिक होता है, तो किसानों के लिए फ़ायदेमंद है, इसलिए केचुए को किसानों का मित्र कहा जाता है। ठीक है, तो ये, ये लिखना है तो ये लिखिए और अथवा है यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। ठीक है, तो दोनों में से जो आसान लगेगा ना ये दोनों में से तो वो लिखिएगा, हम दोनों बता रहे हैं। स्थैतिक घर्षण और सर्पीय घर्षण में अंतर बताइए।
तो आंसर लिखेंगे, स्थैतिक घर्षण वस्तुओं पर तब कार्य करता है जब वे एक सतह पर विरामावस्था में होते हैं। ठीक है, विरामावस्था में यानी रुके हुए रहते हैं। लेकिन सर्पी घर्षण वस्तुओं पर उस समय लग उस समय लगता है, उस समय कार्य करता है जब वे एक सतह पर फिसलते हैं। समझे, फिसल रहे हैं तब सर्पी घर्षण, और कोई वस्तु रुका हुआ है तो स्थैतिक घर्षण। सर्पी घर्षण स्थैतिक घर्षण से दुर्बल होता है। ठीक है, सर्पी घर्षण स्थैतिक घर्षण से क्या होता है, कमजोर होता है, कम होता है। आगे देखिए दूसरा नंबर, संश्लेषित वस्त्र गर्मी के मौसम में आरामदेह नहीं होते हैं, क्यों? तो देखिए यहाँ पर आ, ये ये लिखिए, नहीं तो अथवा करके एक और बताएंगे वो लिखिएगा। ठीक है, संश्लेषित वस्त्र गर्मी के मौसम में आरामदेह नहीं होते, क्यों? तो उत्तर लिखेंगे, संश्लेषित वस्त्र के कारण शरीर में हवा प्रवेश नहीं कर पाती है और न शरीर की गर्मी बाहर निकल पाती है। इस कारण गर्मी में पसीने से संश्लेषित वस्त्र शरीर पर चिपक जाते हैं और हमें आरामदायक महसूस नहीं होता है। आगे देखिए अगला प्रश्न, ईंधन कितने प्रकार के होते हैं, दो दो उदाहरण देकर बताइए। ये किताब का ही है स्क्रीनशॉट। ठीक है, तो देखिए उत्पत्ति के आधार पर ना ईंधन दो प्रकार का होता है, प्राथमिक ईंधन, द्वितीयक ईंधन। प्राथमिक ईंधन में मेन वाला आता है, समझे, तो लकड़ी, कोयला, तेल, ठीक है, पेट्रोलियम इत्यादि। ठीक है, तेल मतलब यहाँ पर क्या है, केरोसिन तेल है। और द्वितीयक ईंधन मतलब क्या, जो ये सबसे प्राप्त होता है हमें। ठीक है, तो चारकोल है, कोक है, रसोई गैस है, ये सब द्वितीयक ईंधन में आएगा। और भौतिक अवस्था के आधार पर ईंधन तीन प्रकार का होता है, ठोस, द्रव और गैस। ठीक है, ठोस ईंधन, द्रव ईंधन और गैसीय ईंधन। ठीक है, ठोस ईंधन में आता है लकड़ी और कोयला, और द्रव ईंधन में आता है पेट्रोलियम। पेट्रोलियम में सब मिक्स रहता है ना, पेट्रोल, डीजल, केरोसिन तेल, ठीक है, ये सब मिक्स होता है, तो उसका बात हो रहा था। द्रव में हो जाएगा पेट्रोलियम और गैस में हो जाएगा प्राकृतिक गैस, इसी से ना सीएनजी और एलपीजी गैस बनता है। आगे देखिए दस नंबर का सवाल, ठीक है, तड़ित तथा भूकंप से अपनी सुरक्षा के उपायों का वर्णन कीजिए। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, दोनों पूछ रहा है, तड़ित भी पूछ रहा है, भूकंप भी पूछ रहा है, तब ना दस नंबर का है। तो उत्तर लिखेंगे तड़ित से सुरक्षा के उपाय। पहला उपाय क्या है, तड़ित झंझा अथवा तूफान के समय खुले स्थान में नहीं रहना चाहिए, पहला। दूसरा है बिजली तथा टेलीफोन के तारों या खंभों से, ठीक है, दूरी बनाए रखने चाहिए। किसी भी बिजली से चलने वाले उपकरणों के प्रयोग से बचना चाहिए। जिस वक्त तड़ित आए ना तो हमें बिजली से चलने वाले उपकरण है ना नहीं उपयोग करना चाहिए, नहीं तो उससे क्या हो जाएगा, करंट लग जाएगा।
आगे देखिए, तड़ित अथवा तूफान के समय नदी, तालाब आदि में स्नान नहीं करना चाहिए, क्योंकि पानी में है ना, पानी तो तालाब का पानी उष्मा को सुचालक होता है, समझे? तालाब का पानी उष्मा को सुचालक होता है, तो करंट आपके पास पहुंच जाएगा। ठीक है, अगर आप नदी तालाब में अगर कोई व्यक्ति है वो नहाता है तो। अब देखिए, अब भूकंप पे पूछ रहा था तड़ित के अलावा, तो लिखेंगे भूकंप से सुरक्षा के उपाय। घर के बनावट भूकंप रोधी होना चाहिए, ठीक है ना, घर मजबूत बनना चाहिए। अब भूकंप के समय मजबूत चौकी या पलंग या टेबल के नीचे झटकों के रुकने तक छिपे रहना चाहिए, ठीक है। उसके बाद क्या करना चाहिए, भारी वस्तुओं से दूर हटकर रहने का प्रयास करना चाहिए, ठीक है, नहीं तो भारी वस्तु क्या हो जाएगा, गिर जाएगा भूकंप से। भवनों, बिजली के तारों अथवा वृक्षों से दूर खुले स्थान में लेट जाना चाहिए, ठीक है। भूकंप है, ठीक है, तड़ित में नहीं लेटना चाहिए, लेकिन भूकंप में खुले मैदान में आप जाके लेट सकते हैं। खड़ा रहेंगे तो क्या भूकंप आएगा तो फिर धरती हिलेगा तो गिर ना जाएंगे, इसीलिए इसलिए बोला गया है कि लेट जाना चाहिए, ठीक है। इस प्रकार से पूरा समाप्त हो गया एग्जाम पेपर। I hope आपको ये पसंद आया होगा, अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.